नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आयुष्मान भव, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 17 जून दिन बुधवार, मतलब 17 जून को जो पैदा हुए, बुधवार तो आज है ही है 2020 17 जून। बाकी जो कभी भी 17 जून को अगर पैदा हुई है तो उनके लिए पूरे वर्ष का हाल महज 5 मिनट में। और 17 जून को जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए पूरी तरह से एक शुभता हम देने जा रहे हैं। सबसे पहले बधाइयाँ आप सबके लिए। यह पूरा आने वाला वर्ष ऐतिहासिक हो, आप पूरी तरह स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपने अपनों के साथ रहें, ऐसी हम परमपिता से प्रार्थना करते हैं। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के कार्यक्रम की और बताते हैं सबसे पहले शिक्षा के बारे में। 17 जून को पैदा हुए लोगों की शिक्षा इस साल कैसी बीतने वाली है। अच्छी रहेगी, बहुत बड़ी-बड़ी बाधाएं ऐसे दूर हो जाएंगी। पढ़ाई में आ रही हर प्रकार की अशुभता शुभता में कन्वर्ट होगी। अच्छी तरह से आप आगे बढ़ेंगे। व्यापार आपका प्रभावित होगा। बिजनेस में कुछ मेजर इशू आ सकते हैं, व्यापारिक नुकसान हो सकता है। शिक्षा में बोर्ड के एग्जाम में दिक्कत आएगी, लेकिन इस बीच में कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स क्वालिफाई करने जा रहे हैं आप। कुछ ऐसी भी परिस्थितियां आपके पक्ष में आएंगी जो आपके लिए एक इतिहास रचाएंगी, आपके लिए एक बहुत सकारात्मक पक्ष तैयार करेंगी, आप पर एक बहुत बड़ा प्रभाव डालेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से आप पर कुछ प्रेशर भी फील करेंगे आप। कहीं से कुछ उधार वगैरह लिए होंगे तो उसके लिए कुछ मेजर इशू क्रिएट हो सकते हैं। सरकारी मशीनरी से भी कुछ लाभ होने वाला था, लेकिन वो हानि में कन्वर्ट हो जाएगा। आप पर अचानक से कुछ दबाव भी महसूस होगा। कोई दोस्त चीट करने की फिराक में रहेगा। लव लाइफ बताऊंगा, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। दिनांक 17 जून को पैदा हुए लोग प्राइवेट सेक्टर के मामले में नई नौकरी के प्रयास सफलतापूर्वक प्राप्त करेंगे। पुरानी नौकरी में बहुत सारी मुश्किलें अगस्त से शुरू होकर दिसंबर तक चलती रहेंगी। इस बीच बॉस अगर चेंज हुआ तो ठीक है, नहीं तो जनवरी तक आते आते या तो आप निकाल दिए जाएंगे या तो आपको रिज़ाइन करना पड़ेगा। फरवरी मार्च खाली बैठेंगे। अप्रैल मई और जून का प्रथम सप्ताह 7 जून तक नई नौकरी की पॉसिबिलिटी घर से दक्षिण दिशा में बढ़ रही है।
गवर्नमेंट सेक्टर, आप पर भरोसा बॉस को जम जाएगा, परिस्थितियाँ आपके पक्ष में रहेंगी, तनाव से बाहर निकलेंगे और सबसे बड़ी चीज जो सबसे पॉजिटिव होने वाला है आपके लिए सरकारी क्षेत्र में, वो बीच में ही प्रमोशन, जिसे आउट ऑफ टर्न प्रमोशन कहते हैं। काम पर आपके भरोसा होगा और हर तरह से आपके काम की सराहना की जाएगी। जमीन, जायदाद, धन बढ़ा सकते हैं मार्च जून के बीच में 2021। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच बड़ी मुश्किल की स्थितियां रहेंगी। ये वो ऐसा वैसा तमाम तरह से आप उलझन में फंसेंगे। पति पत्नी के साथ कई तरह के तनाव की स्थिति अपने आप आ रही है। कुछ भी बहुत सकारात्मक नहीं है। खास तौर पर जुलाई, नवंबर, फरवरी, मई। ससुराल वालों का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप एक्सेप्ट न करिएगा। इन बिटवीन अक्टूबर और दिसंबर के बीच में संतान सुख, फरवरी और मई के बीच में संतान सुख बढ़ रहा है। दैट मीन्स इन बिटवीन आप प्लान भी कर सकते हैं और डिलीवरी की भी तारीखें अगर हैं तो वो आपके लिए सकारात्मक रहेंगी। लव लाइफ, शुरुआती समय जुलाई, अगस्त, सितंबर, तीन महीना लव लाइफ के लिए बहुत उठापटक भरा है। सितंबर तक जितना अपने आप को संभाल सकते हैं आप संभालिए। आपके लिए सब कुछ बहुत आसान नहीं है, लेकिन इसके बाद की स्थिति सब अच्छी हो जाएगी। लव लाइफ में कोई नया भी आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है शुरुआत समय में भी, और अगर आप अब तक सिंगल हैं तो हो सकता है कि अक्टूबर से फरवरी के बीच में कोई ना कोई आपके जीवन में ज़रूर प्रवेश करे, ज़रूर प्रवेश करे। स्वास्थ्य के मामले में अगर देखा जाए तो हर लिहाज से बहुत पॉजिटिव रहेगा सब। बड़ी बड़ी बीमारियों से आप इस साल मुक्ति पा जाएंगे, जिसमें से स्किन और ब्रेन अर्थात न्यूरो प्रॉब्लम मुख्य है। छोटी मोटी सर्जरीज नवंबर दिसंबर के बीच में करा सकते हैं। चोट चपेट सितंबर और मई तक, मतलब सितंबर और मई में चोट चपेट बढ़ सकता है आपका कई तरह से, इस पर आपको ध्यान देना होगा। अब मैं आपको उपाय बता देता हूं।
दो बरगद के पौधे कहीं अपने हाथ से लगा दीजिएगा और तीन बच्चों की शिक्षा में मदद करिएगा। दो चीज़ें, जिनकी आज शादी की सालगिरह है, दो कन्याओं की शादी में मदद करना है और तीन जरूरतमंदों को वस्त्र दान जरूर करना है। बस इतना करिए। शुभकामनाएं देते हैं आप सबके लिए और कार्यक्रम को शेयर जरूर किया करिए। जो भी आपके इष्ट मित्र परिचित हैं जिनसे उनको भी कुछ विशेष लाभ मिले और हमारा ये परिवार AstroFriend Santosh Santoshi का बढ़ता जाए। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।